गोबर्धन के रादा कुंड के कुटीर आत्रम में योग करते समय एक विदेशी नागरिक की छत से गिर कर मौत हो गई विदेशी नागरिक ओमर योलांडा करीब पांच महा पहले युगल भजन कुटीर में आया था जिसकी रविवार को योग करते समय छट से गिर कर मौत हो गई गटना की सूचना मिलने पर इलाका फुलिस और L.I.U की टीम पहुंची फुलिस ने विदेसी नागरिक के शब को अपने कबचे में लिया हालांकी वहां मौझूद विदेसी महला मेरिया उर्फ स्री देवी ने शब उठाने का विरोध किया विदेसी महला युगक का बिना पोश्माटम के ही हिंदू रिती रिवाज के साथ अंतिन संसकार करने की मांग करने लगी विदेसी नागरिक ओमर यालांडा 43 वर्सका था जो की कोलांबिया के बगोटा का रहने वाला था रविवार की सुबह रादा कुन छटी क्राम मार गेस्तित यूगल की सोर आसरम में वो छट पर योग प्रडायाम कर रहा था तबी वो छट से नीचे गिर गया गटना की जानकारी विदेसी महला ने आसरम संचालक सिफदास को दी सिफदास ने उमर यालांडा को ब्रंदावन के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया लेकिन चिकिस्तकों ने उसे मृत खूसित कर दिया वहीं थाना प्रभारी प्रदीप कुमार ने बताया कि एमबेसी अगर थाने को लिखित में देती है कि मिर्तक युवक का शब विदेसी महला को दे दिया जाए तो शब दे दिया जाएगा नहीं तो मिर्तक का पंचनामा भर पोस्ट मार्टम के लिए भेजा जाएगा पोस्